बॉलियूट की सुपर हिट फिल्म में और उनके सीन्स और गानों के लिए सब्सक्राइब करें अल्ट्रा बॉलियूट और बेल आइकन पर प्रेस करें कर दो दो कि अल्ट्रा बॉलियूट करें कि अल्ट्रा बॉलियूट करें प्रेस करें कर दो झाल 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 ये झाल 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 इसलिए तो कहता हूं क्याआ फिल्मों के सारे हीरो मेरे आगे है जीरो फिल्मों के सारे हीरो मेरे आगे हैं बिल्कु जीरो जीवन है एक रफ्ता में हू रही हैं जाना सारी दुनिया मेरी अपनी कोई नहीं बेगाना जीवन है एक रफ्ता में हू रही हैं जाना सारी दुनिया मेरी अपनी कोई नहीं बेगाना हर दिन मुझको प्यार करे मैं हू ऐसा दीवाना हर दिन मुझको प्यार करे मैं हू ऐसा दीवाना जीवन है एक रफ्ता मैं हूँ रही अंजाना सारी दिया मेरी अपनी कोई नहीं बेगाना हर दिल मुझे को प्यार करे मैं हूँ ऐसा दीवाना इसलिए तो कहता हूँ यही तो था एक हीरो जिसके आगे मैं जीरो बाकी फिल्मों के सारे हीरो मेरे आगे हैं जीरो आईये साप जी आईये इतनी जल्ली को आगए थोड़ा और आराम से आते ताके टिंगू की तरह सब के सब सोजाते क्रिष्णा अरे बहाई कितनी दफ़ा मैंने का कि खाना खा दिया करो मेरे बगैर कोई मानता ही निया है वाँ बड़े भई आज तक कभी ऐसा हुआ है कि हमने आपके आने के पहले खाना खा लिया हो पच्छिम से आज तक सूरज नहीं निकला बड़े भईया और नहीं कभी न लेगा प्रिष्णा लगा बाड़ी दिनों की मेमान है अब तु इस घर में क्यों भाईया कहा जा रही हूं मैं पड़ी सीदी सीवाद है तेरी शादी हो रही है साच तो चादरी साब है ना उनका बेटा राहूल क्या है बड़ा अच्छा लड़का है जाना पैचाना भी है और पड़ा लिखा भी है और वह सुन्दर भी है मेरी राय में तो तुम अपनी राय अपने पास रखो हम ज्योती की राय जानना चाहें नहीं भाया मैं शादी नहीं करूंगी हाँ जब लड़की शर्मा करें ना कहती है ना तो समझे उसका मतलब हाँ होता है क्रिश्ना अरे मैं तो आपकी वकालत कर रहा हूं छोटी वाल किन भावी मां किसे माना की जिना देखिए साब जीना कहीं आपकी बाते साजमानली ना तो बहुत पश्टाएं आज के जमाने में ऐसे बेहन भाई कहा मिलते हैं इतना प्यार है आपस में इतना मेर जोल है कुमार पेटा तेरी सौदेली मारे आज तक तुझे जिम्बेदारी के सिवा कुछ नहीं दिया और आज में अपने बच्चों के जिम्बेदारी तुछ पर मां मैं मैं अपनी जान से बढ़कर प्यार करूंगा इनकी आखों में कभी आशू नहीं आने दूंगा ये वादा रहा मैं जानती हूं बेटे लेकिर अक्सर अपनी उलाद हो जाने के बाद तुम्हें हमेशा ये डर सताता रहा है न मां तो ले आज मां तेरे सर पर हाथ रखकर कहता हूं मैं कभी भी आपनी उलाद नहीं होने दूंगा कभी नहीं आज मां तो जब भी नहीं देखती हूं तो ऐसा नगता है हमारी कुर्बानी बेका नहीं गई इन्होंने कभी हमें अपनी आउलाद की कमें मैसुस नहीं होने दी है ना हूं जानकी जानती हो जब मैंने इस घर का नाम स्वर्व रखा था मैं जानता नहीं था कि वाके ये स्वर्व हो जाएगा जैसा कि आप सब लोग जानते हैं मिलन ओनस एसेशन के प्रेसिजन के लिए इस साल दो उम्मीदवार खड़े हो रहे हैं एक हैं शिरी धन्राज जी जो पिछले आच सालों से इस कुर्शी की जिम्मदारी समाद्य चले आ रहे हैं और दूसरे उम्मीदवार हैं शिरी कुमा और शिरी कुमार साहब को 13 वोट अब मैं पुराने प्रेसिजन धन्राजी से दर्ख्वास करूँगा कि वो नए प्रेसिजन कुमार साहब को फूल माला पैना है मैं समझ सकता हूँ सिर्जी आठ साल से जिस कुर्शी पे आप कब्दा जबाए बैटे थे आज एक पल में उसके चिंजाने से आपको कितना दुख हुआ होगा लेकिन किया भी क्या जा सकता है ये कुर्सी भी बेवफा महबूवा की तरह है आज इसकी तो कल उसकी आज कुमार ताबको मिल जाएगी तुमने समठता ना थी नावड़ भाई समठता ना थी तुमें आपका एक कल तो एक साल के बाद आएगा न ये कल तो नहीं आने वाला है न और इस एक साल के अंदर कुमार भाई को ये पता चल गया कि मैंने इन आठ साल में इन मिल ओनर्स एसोशीएशन के लाख्षोरुपे क पन्त का गपला किया है क्या होगा मेरे खिलाफ कारवाई शृड़ कर देगा मुझे जियल ओ सकती है नाकपल भाई जैल आप कुमार साफ से खामखा घबरा रही है थे पहुत हैं इस इमामदरी स्टरफ आख साप और इमांदार अदमेद को मार थे आप चाहते क्या है तेट जी आप समझते नहीं नाकपल भाई यह आदमी सला पहले से मेरे सरका दर्द बना हुआ है जब देखो तब सला मेरे समने दीवार बनकर खड़ा रहे जाता है अभी अभी थोड़ी दिन पहले के बात यह यह अजेंटा गार्मेंट वाल यह अजेंट जिन्दगी भर 2000 रुपए की नौकरी ना करने बड़े इसलिए मैंने आपके दाथ हाथ मिलाया और जब हाथ मिलाया तो आपकी मद्द करना मेरे पल बनता है आप सिर्फ बताईए आप चाहते क्या है तुम्हारे कुमार भाई की बरबादी नाकपल भाई मैं जैसा बोलता हूँ वैसे तुम करते जाओ ये तुम्हारे कुमार भाई को आस्मान से खीच कर समिन पर लग जिरा दू तो मेरा नाम भी धनराज नहीं सर मार्किट ते काफी लोन उठा चुके है अब भी पचात लाग कम पढ़ रहा है चौदरी साहब से हमने फ्रेंडली लोन मांगा था क्या हुआ विजवाया नहीं उन्हें सर इतनी बड़ी रकम है कोई भी सेक्यूरिटी चाहेगा चौदरी साहब ने कहा है जी नहीं उनके वकील ने ऐसे यह कियो किक्यूरि लुटई के तौर पर हमारा बंगला गिलवी रख तो इंब काख्जात पर साइं कर सहल किसा रहे यहि तॉटा पशल कटने पर अपना करदा चुका देता इसी तरह हमारीगा ड्लीट पर हम अपना करदा चुका देना अरे यह बिजनस है असानी से तेरे दिमाग में नहीं गुसेगा दौलत कमाना इतना असान थोड़ी है यह दौलत भी आदमी जरूरत से ज़्यादा कमाले ना साब जी तो जी का जंजाल बन जाती और फिर आदमी कितना भी कमाले तो रूई औ पर तो नहीं सो सकता बात तो तुने सही कई लेकिन ये बता आजकल तो इतना रूपया क्यों ले जाने लगा है अरे साब जी हमारे चोटे साब है वो दानफुन के मामले में आपसे कम थोड़ी है अभी अपने विकी भाया कह रहे थे कि 10,000 रुपया अना थासरम में दान कर अगया कैसे हो दणराजी ये कि मैं तो अज्च्छा हूं कुमार साब लेकिन आप मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं कर रही है उद्टे उद्टे मेरे कान में खबर पोचिए कि आप मेरे खिलाफ कुछ कारभाय कर रहे हैं यृई मैं आपकी बहुत इज़त करता था धन्राज जी कभी सोच भी नहीं सकता था कि आप जैसे आदमी ऐसी बहिमानी का काम करेगा सुव बात करो जो बहिमानी और मैं यह तो दो बाते कुमार साब जी नहीं दोनों बातों का एक ही नाम है सेट धन्राज बड़ी सीधी सी बात है आपने मिलोनस के फंड में लाक रुपे की हेरा फिरी की आपने प्रेजिदेंट की कुर्सी का नाजाच फाइदा उठाया है कुर्सी का फाइदा कौन नहीं उठा था कुमार साब बेमानी से तो सारी दुनिया चलती है अब ऐसा कोई रास्ता नेका लेने की मैं भी मगर मारी से बच जाओ और आपकी परेशानी भी दूर हो जाए देखो उसके लिए आपको मेरे पर कुछ गिर्वी भी नहीं रखना पड़ेगा और जिंदिगी में आपको कभी भी पैसे लुटाने की भी ज़रूरत नहीं है आपने मुझे चाटा मारा तुम्हारे सवाल का जवाब दिया है मैंने और इससे अच्छा जवाब था भी नहीं मेरे पास हमारे गुजराती में कहावत है कि खाना है तो चाटा भी खा लो मगर प्याज के साथ वापस करो प्याज के साथ लटाओंगा प्याज के साथ गुजराओंगा प्याज के साथ लटाओंगा मैं अभी लिख आते हैं, प्लीज जोइन हो जोती को साथ मिलाता है, तुमने हमारे बड़े पार्टी में चार चान लगा दिये दीपा इस पार्टी का मज़ा और भी बड़ सकता है, अगर तुम अपनी सहेली के सौफ्ट रिंग में थोड़ा सा हाड रिंग मिलाकर उसे पिला दो तुम चाहते क्या हो प्रिंस? इस खिलती हुई कली को फूल बनाना चाहता हूँ बाकी सब मैं संभाल लूँगा ये खड़वा क्यों है? क्योंके मैंने इसमें जहर मिलाया है नाराज क्यों हो भी है? क्या? जोती तुम्हारे करपर भी नहीं है? नहीं नहीं, मैं उसके सारे सहलियों को फोन कर चुकी हूँ कहीं भी नहीं है अच्छा आपकी लाडली है? आप नहीं छूट दे रखिया उसे कहीं भी जाए, कुछ भी करे आप तो कुछ कहेंगे नहीं नहीं होते क्यों परेशान हो रहे हैं आप लोग जोती अब बच्ची तो नहीं बच्ची नहीं है, इसलिए तो फिकर है वाट हैबंट जोती? कुछ नहीं कम आन, धान नो कम आन, कम आन प्लीज लीव मी चाह मुझे जितने चाहे चाटे मार लेना पहले चाटे खाल लेने जीजा काम तो कर लेने दो दीपा दीपा अच्ची तो मैच्ची तो भी जरा भाई साथ एक मिलेट तो अच्ची तो भाई साथ आई जरा इस आरा भाई मुझते, पेले लिए लीए और दिपाजी, छोटे बाल किनजी की? छोटे बाल किनजी कर, छोटे बाल किन चीज़? अच्छा जो जोती, वो तो यह गंटे पहले चले गई चलेगी? नाgy! ऑमान, जुबै? रूख सलय! कौन ही बतु? हमारा नाम क्रिस्ना है ये हमारी छोटी मार्किन है साले हम इनकी तरफ उठने वाली आख नुचले तुन्हें हाथ कैसे लगाया तुन्हें और बार उसे तुन्हें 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 ठोब क्रिष्णा क्रिष्णा अगर आज तुन्हें बख्पर नहीं आते हैं तुन्हें रोबा चुटे मार्पिन हमसे तुम्हें आसु नहीं देखे साथ है बसकर अगर चलो चोटी मार्पिन घर में सब बहुत परिशान है तुम्हारा इंतजार हो रहा चलो कहां थी तुम अब तक मैंने पूछा कहां थी तुम अब तक इसके फट हुए कपड़ों को छुपाने वाली तुम्हारी शाल ने सब कुछ कह दिया रहे जा तु अंदर जा क्रिश्णा तुम्हारे सहसान का बचला में कभी नहीं चुका सकता नहीं सापजे नहीं सापजे इस घर की इज़त के लिए तो क्रिश्णा अपनी जान भी दे सकता अगर अगर अब चाहें तो कल पंडीची को बिला लूँ अच्छा सा मुरत देखकर जोती की मंगने देखकर देते हैं ठीकर ये तुम अच्छा सापजे अच्छा सापजे तुम सजना के घर जाओगी हमें याज बहुत आओगी तुम सजना के घर जाओगी हमें याज बहुत आओगी इस घर इस अंगना में हमको हसाना रुलाना भूल न जाना चोटी मालक नहीं तुम सजना के घर जाओगी हमें याज बहुत आओगी इस घर इस अंगना में हमको हसाना रुलाना भूल न जाना चोटी मालक नहीं तुम सजना के घर जाओगी हमें याज बहुत आओगी Müzik आखे शर्म से हे जुकी, मन में लड्डू पूट रहे, सईया के घर जाना है, ये हम से कैसे कहे, सुनो सुनो लोगो कहे शहदारे, जट मंगनी तो, बट करो शादे, इसकी शादी में देर लगाना नहीं, तुम सजना के घर जाओगी, हमें याद बहुत आओगी तुम सजना के घर जाओगी, हमें याद बहुत आओगी तुम सजना के घर जाओगी तुम सजना के तुम सजना के घर जाओगी मेरा जर्या परिश, हमेरा मेरा घर पर देश है रहना तुमको सजन के देश है रहना मेरे उगना से जब तुम जाना उस घर को भी स्वर्ग बनाना मेरे पास कभी नगुलाना सिंदू के लाज निभाना दिल किसी का ज़ी दुखाना नहीं तुम सजनक घर जाओगी हमें याद बहुत आओगी इस घर इस अंगना में हमको हसाना रूलाना रूले नजाना चोटी माल दिन तुम सख्षा गानता चोटी में इसलिए आओगी आओगी की आओगी क्या पाथ है क्या होगा भईया आओगी आओगी वक्टिनायर लगए लुआखे क्रिष्णा पर पर आप यहाँ आर लाँन है अए ओर तरय वी खर यह होगाँ आर यह तर। कर वाँ चर इंगान कर घर थे खर। ये जो प्रड़ा क्याक हारा नलम्हे और जाकम इंभांड भाल्याल ये बच्ताइपने आप इंट करते कि गृफिर दोल्दों सक्ति पाल विते हैं मैंने इन्यक्शन तो दे दिया है लेकिन एक बात का खाल रहे है इन्हें आराम की सक्त जरूरत है अच्छा कुमार साथ चलता देखो ये उस गोलिया है इन्हें 24 घंड़े अपने पास रखना हूँ जब कभी भी दुबारा इन्हें दर्द उठे एक गोलिया दे दे देना मगर डॉक्टर इन्हें इन्हें हुआ क्या है इन्हें दिल का तौरा पढ़ा है दिल का तौरा? घब रही है नहीं मैं कल फिर से चक अप के लिए आजाओंगा ठीक है? जब तक मामला ठंडा ना पड़ जाए यहां पर मता ना क्या कर रही है यहां पर? मैंने तो मैं भी नहीं आना चाहता था तौरा अगर मैं आपको बताने आँ कि पुलीस बहुत ज़रो शोरो से इंवेस्टिकेशन कर रही है पुलीस को असलियत का पता जरूर चलेगा ठीक हमारे गुजराती में कावर है कि बादूर को उसकी बादूरी फसाती है और डर्पोक को उसका डर इसी डर के कारण तो आदे से ज्यादा मुझरिम पकड़े जाते है नाकपल भाई मैं पुटतों इसमें डरने की क्या बात है लेकिं तुम ऐसे डर के मारे उल्टे सीदे काम करते रहे नाकपल भाई तो मुझे भी तुम्हारे साथ साथ जिल्की चक्की बिसने जाना पड़े सारी गलप ही हो गई अब दोबारा आपको शिकायत का मौका नहीं दूँगा अब जाओ और कुछ दिनों के लिए भूल जाओ कि तुम मुझे जानते भी हो लेकिन सेरी जाने से पहले आपको मुबार्क बात दरूर दूँगा आप अपने मकसद में काम याब हो गए मेरा मकसद अभी तक पूरा नहीं हुआ है नागपल भाई तुम्हारे कुमार साब को तो बात कुछ सैना पड़ेगा अभी तो मैंने सिर्क जखम दिया है उस पर नमक छिड़कना तो अभी बाकी है साब्ची क्या है क्रिष्णा वो वो साब्ची तु रो क्यों रहा है हाप एक मेट के लिए भार आई है साब्ची हलो चादी साब आपने शेगन के तोफ़े वापस क्यों बेश दिये जब लड़के वाले कर सकते हो तो शादी के तोफ़े वापस कर दी जाते हैं कुमार भाई मैं क्या करूं राहुल शादी से इंकार कर रहा है उसे जोती पसंद नहीं बात सीधी सी है चादरी मेरा बुरा वक्त चल रहा है आपने भी आखे फेली मुझसे लेकिन इस सब की सजा मेरी पिचारी बेहन को क्यों दे रहे हो उसका क्या करसूर है आइं सॉरी क्या पाद है सॉरी सॉरी कहा है उसने उसने काया कि राहुल को जोती पसंद नहीं है यह शादी नहीं हो सकती माँ मैं मैं अपनी चांड से बढ़कर प्यार करूंगा इने इनकी आखों में कभी आँसू नहीं आने दूगा यह वादा रहा मुझे माफ करते माँ मैं अपना वादा पूरा नहीं कर सका अब कप तक यहीं बैठे रहोगे सोना नहीं है क्या तुम भी कमाल करती हो बावी खर में रिच्ता तूट गया और तबे छोंने की पढ़ी है आगर मेरे जागने से रिष्टा जूड जाता तो मैं सारी राग जाकती रहती है तुम कहना क्या चाहती हो नाना ? मैं कहना नहीं बताना चाहती हूं क्या ? तुम्हारे बड़े भाईया ने करजे के बदले में ये घर भी गिर्वी रख दिया है तो ? ओओओ कब समझाएगी तुम्हें तुम लोगों का बिसनस चल रहा है और बड़े भाईया बरबाद हो चुके कहीं ऐसा ना हो कि बहन की हमदर्दी में बड़े भाईया का लाखो करोडों का करजा तुम्हारे गले पड़ जाए वो जो करते हैं करने दो तुम अपना अपना कारोबार संभाल के रखो नहीं कुमार साहब बस आप हमारे रूपय लोटा दीजिए इस वक्त रूपय लोटाना तो बहुत मुश्किल है लेकिन इतना जरूर कह सकता हूँ कि आपकी रखम ढूबे की नहीं आपकी इमानदारी पे तो शैतान भी शक नहीं कर सकता मगर कुमार साहब हमें रूपयों की सक्ज़रूत है कुमार साहब हम सबका एक सजिशन है आपके काफी कंपनियों में शेर्ज हैं जूनागर में जमीन और जैदाद भी है आपकी हमने तमाम पेपर्स तयार कर लिए बस आप दसकत कर दीजिए चंपक भाई यही तो बचा हुआ है अगर मैं इसे बेच पीदू तो मैं आपकी रखम पूरी नहीं कर सकता मैंने तो यह सोचा था कि इससे नया कारवार शुरू करूँ ताकि आपकी एक पाई चुका सको यह मेरा वादा रहा मुझे थोड़ी से महलत चाहिए तो फिर हम आपको छे महने की महलत दे सकते हैं छे महने का वक्त मेले काफी है बहुत बहुत शुक्र उगजार हुआ आपका मैं वादा करता हूँ कि आपके एक एक पाई चुका चुका तो ठीक है गरेंटी पेपर तयार है आप इसमें आपने भाईयों के दसकत करवा देज अब इस पर साइन कर देना तसल्ली हो जाएगे वो तो ठीक है बड़े भाईया लेकिन इस तरह साइन करवा के आप किस-किस को तसल्ली देंगे मैं कुछ समझा नहीं तु कहना क्या चाएगा नया कारोबार शुरू करना उस पर पैसे कमाना बहुत मुश्किल काम है बड़ भाईया अगर वक्त पर आप करज नहीं चुका पाए तो हमारा क्या होगा कि अगर आप बुराना माने तो एक सला दू बड़े भाईया एक अरजी दिवाली के दीचे और छुटी कीजिए यह क्या उल्टी-सुल्टी बात कर रहे आप इकी बहिया साब जी दस्तकत मांग रहे है आप सला दे रहे आप दस्तकत किजिए रहे नहीं कर सकते अरे साब जी आपने हमको इस काबिल क्यों नहीं बनाया मैंने अच्छा किया कि मैंने तुझे पढ़ा लिखा नहीं मेरे क्रिश्णा कुमार साहब मैं एक मामूली सा अगमी है और मेरी रकम भी कोई बड़ी नहीं सिर्फ दो लाक रुपे हैं जब सभी को कुछ न कुछ दिया है तो मैं आपको भी निराश नहीं करूंगा सब्सक्राइए यह आपकी सबसे मन पसंकार है इसे हम नहीं ले जाने देंगे कृष्णा जब आदमी बेकार हो जाता न उसे तो उसे कार की जरूरत नहीं पड़ती यह कहना चाते हैं आप करक्ट देख चावी देदे सेड़ जी को जब जब सब कुछ चला गया है तो फिर यह गाड़ी रहने से क्या होगा हां कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो इतनी देर खरे लेकर क्या देखरे हैं आप देख रहों कि आस्मान से जमीन पर गिरने में कितना कम वक्त लगता है साब जी, जलने के बाद इस मिलका जो आप हाल देख रहे हैं न, दुख और चिंता से, इंसान का इससे भी बुरा हाल हो जाता है चलिए साब जी घर चलिए, घर में सब आपका खाने पर इंतिजार कर रहे होंगे मुझे भूख नहीं है, कृष्णा वा रवे भईया, वा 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 दिक्कित आप लोगों ने भगवान का रिकार्ड तोड़ी दिया, सूरज को पच्छिम से उगा ही दिया और कल तक, कल तक तो आप लोग आधी आधी रात तक साब जी के लोटने का इंतजार किया करते थे न, और आज क्या हुआ, रोज इंदार करते हैं, एक दिन नहीं किया तो कोई पहार नहीं तूट पड़ा किसी को इज़त के आस्मान पर बैठाने के बाद, इस तरह पेज़ती के जमीन पर गिराना अच्छी बात नहीं है प्रिश्ना, बहुत लंबी हो रही है जबान तुमारी, यह पक्वास बंद करो आज हम बोलके रहेंगे रवी भाया, आज हम बोलके रहेंगे आज तक इस घर में कभी ऐसा रही हुआ, कि साब जी की आने से पहले आप लोग ने खाना खाली हो बगर आज, आज हम देख रहेंगे, कि आप लोग ने साब जी को अपने ही घर में पराया बना दिया अरे बच्पन से जवानी तक जिस पेड़ की छाया में आप लोग रहते रहें आज वो सूखने लगा तो उसी को काड़ दिना चाते हो विकी भया हरे उस पेड़ को पानी की द्रूरत है मौसम का इन्तजार है उस पेड़ फिर से हरा भरा हो जाएगा और पार फिर से आप लोग उस पेड़ की जाया में आराम से रसकोगी है ज्यादा बत्बक मत करो जो हमारा फर्द हम जानते हैं बहुत अच्छी तरह से निभार है आप लोग अपना फर्द बड़े भाई के गले में कर्द का फंदा है, और भाबी के गले में हीरो का हार हुआ है दो कोड़ी का नौकर और हमारे मूह लगता लोगों के कुट्टे घरों में जंजीरों से बंदे रहते हैं लेकिन यहां तो खुला ही छोड़ रखा है लैना भाबी गलत है वो लोग जो कुट्टों के गले में जंजीरे बालते हैं क्योंकि कुट्टा जब भी भौका है अपन छोड़ो भी, क्यों छोटे आदमी के मूह लगते हो, चलो साब जी, खाना खाने जी, नहीं कृष्णा मजब भूक नहीं है, एक बात कुम साब जी, अब आप अकेले खाना खाने की आदट डाले लीजे, तु मेरा इतना ख्याल मत रखा गरे, खरवालों के जिलत के बाद तेरा ये प्यार से नहीं जाता, क्रिश्णा, मेरी एक बात मान, तु यहां से बहुत दूर चला जा, मेरा तो कर्तव यह है, मैंने मरती मा को वचन दिया था इसने भाईयों का साथ नहारा हूँ, देख, जब नदी में, जब नदी में बार आती है तू किनारे के पेर हो वह भी ढूप जाते हैं लेकिन उन पर पंचियों होते हैं, वह उड़ जाते हैं, और उन्हें उड़ जाना चाहिए तुपी जा नहीं साप जी नहीं साप जी नहीं कृष्णा कोई पंची नहीं है और नाई कोई साया है जो अंधेरे में साथ छोड़ दे है हो चलो जी महमानों की लिस्त पूरी हुई मेरे दस पंदर दोस्त बढ़ जाएंगे बावी जरा ख्याल रखना कोई बात नहीं तुम अपने लिस्त अपने पास ही रखो और अपने महमानों को खुद ही बुलाना इस तो और भी बहुत जरूरी काम है किस बात की तयारी हो रही इस इसर पहले भी तो हर्साल मैं अपने बर्डेपे पाटी देती आहीं हूँ इससे पहले इतना बुरा वक्त भी इस घर में कभी नहीं आया मेरे हिसाब से अब मैं फजूल खर्ची बंकर दीनी चाहिए ठिकर मत किया बड़े वहीं इस बार पार्टी का खर्च हम लोग दे लेकिन वो करस देने वाले नहीं जानते जिन्हों ने रुपया दिया है वो तो यहीं समझेंगे कि हम लोग यहां पर आश कर रहे हैं और उनका रुपया वापस नहीं लोटाया जा रहा हूँ करसदारों के देर के वज़े से तो कलको आप यह भी कहेंगे कि हूं खाना भी ने छोड़ है अग्यान की बधीया हो लेकिन उस खांदान से पहले इसघर की बड़ी बहु भी अगर मौत हो जाये तो बड़े से बड़ा टैवार भी हो तुसे मना नहीं जा दो किसकी मौत भी है इंसानियत और शराफत की मैं तो यह कहूंगा कि इंसान को चादर देखकर अपने पाउं पिलाने चाहिए यह फिजूल खर्ची बंद कीजिए बाकि आप लोगों की मारसी दूसरों को नसीहत देना कितना आसान करजा खुद ने लिया है और बचत की बट्टी हमें बढ़ा रहे हैं अगर बचत का इतना ही ख्याल है तो यह कीम्ती सिगार छोड़कर बिड़ी को नहीं पिते अगर देवी देवता दो सो रुपए में किसी की सहटी करें तो जो हजार रुपए डॉक्टर पर क्यों खर्चा करते पहस मत करो रवी क्या तुम्हें अपने भईया से प्यार नहीं है बेवाकूफी का नाम प्यार नहीं होता है भावी और वैसे तो बड़े भी आई हमेश बचत करो बचत करो की रट लगाए रहते हैं अभी अभी नहीं से कहके गया है कि बड़े पार्टी मनाने की कोई ज़रूरत में और शायद वो ठीक ही कह रहे है भावी पिजूल घर्चे की अब हमारे पास कोई गुझाश नहीं है प्रभी जी भावी अब क्या हुगा भावी अरे चुक यह लो यह क्यों नहीं ना को जो हार पसंद आया है वो शाम पहुचाना चाहिए समझे वह भावी हो तो आप जैची जोती यह क्या है मेरे शादी के जेवर इसमें से जितने जरुरत है ले लीजी नहीं जोती यह एक तो तुम्हारे शादी नहीं हो पाई और उपर से मैं तुम्हारे गहने ले लूं नहीं इस घर की जोटी बेहन के शेवर उतार कर मैं अपनी जरुरते पूरी नहीं कर सकती मुझे मुझे रूपियं नहीं चाहिए नहीं जहीं है तो थारी अपनी कोई चोरी वरी की तो ना है नहीं सेट जी चोरी की नहीं है किसी का दिया हुआ तोफा है किसी के अच्छे वक्त की निशानी है आज उसी पर बुरा वक्त आया है इसलिए मजबुरां पीच रहा हूँ चलिए ले विक्की भाईया रभी भाईया क्या हो रहा है यह सब क्या चाहिए आप लोगों को हमारे मक्से में से क्रिश्णा जोटी के गहने का है चोटी मालकिन के गहने है ओ कितना अंजान बन रहा है बेचारा सीधी तरह से बता दे कि जोटी के गहने कहा चुपाए है रही बेच कर तो नहीं चला आया आप लोगों को हम पर ऐसा घटिया इलजाम लगाते हुए शरम आनी चाहिए हरे, हरे क्या हम अपने इघर में चोड़ी करेंगे हाहाँ छोटी मालकिन छोटी मालकिन के हम चोड़ दिखाए देते हैं हााँ क्या चोडी जासा मीच और घटिया काम हम कभी कर सकतेय तो भें गहने कहा गये हैं? इस घर में और कौन है जो चोरी कर सकता है तुम्हारे सिवाइब बस भाया मुझे अपने गहने चोरी होने का इतना गम नहीं जितना कृष्णा की बेज़दी का है ये चेन तुम्हारी है न जोती ये हम को ने बता की आमारे बक्से में कैसे पहुची है कि हम सच कहते हैं तो तु कहना क्या चाहता है हम यह से किसी ने चेंट फिरे बक्से में रख दी ये इस तरह नहीं मानेगा बोंद करके पुलिस को बुला वह खुद ही कुभूल करवा लेगी तुम ठीक है रहे हैं हरे नहीं नहीं इस घर में पुलिस में आएगी छोटी मलकी कि उल्जने मैं खुद सुल जा सकता हूं सापजी सापजी इने डाटी है अब एक आभी डाटी है हरे छोटी मलकिन के गहले चुरी हो गए और यह लोग हम पर शक कर रहे हैं यह लोग सोच रहे हैं कि हो गहने हम कहीं बेचा आए पाकी के रुपए कहा है क्रिश्ना क्या पूछ आपने सापजी मैं पूछ रहा हूं कि बाकी के रुपए कह है यह आप पूछे रहे हैं सापजी अपने क्रिश्ना से तुम मुझे सही सही बता दो कि गहने तुमने कहां बेचे मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा अब कहने के लिए बाकी क्या है सापजी एक चुटा सा सवाल पूछके आपने बहुत कुछ कह लिए हैं सापजी क्रिश्ना बात को आगे मत बढ़ो बात आगे बढ़ चुकी है सापजी बात आगे बढ़ चुकी है अब तो पुलिस को ही बलाईए वो जब हमें कुछ ने कितरा मार मार के हमसे पूछेगी ना हब तो हम तब ही बताएंगे कि हम मैंने कहां बेच कर आया साप जी मत कहो में मिला थी क्या कुछ नहीं किया था मैंने तुम्हारे लिए उसका मुझे तुमने ये बतला दिया जिस दिन मेरी फैक्टरी जलकर राख हो गई थी और मैं बर्बाद हो गया था मुझे उतना दुख नहीं हुआ था कृष्णा जितना आज युआ जब तुमने इस घर में च कब नहीं हुँआ जितना डुक्त हमें अच हुआ है कि जब से चॉर इस है आपने वी क्या ने ऐसे का liquid दे में छुए कि गतब फैराव के ज्याए तिरुक्ष कॉष्ट काट लेंगे अपनी जिन्दगी कहीं भी इतने साल इस घर में बेफिक्री से ये समझ कर काट लिये कि साब जी का हाथ है हमारे सर पर हमको क्या है परवा किसी बात की मगर नहीं अब हम जान गए कि इस दुनिया में अनात का कोई नहीं होता हम जा रहें साब जी और इस घर में कभी नहीं आगे अभी निकल जा तुबारा इस घर की देलीज में कदम भी रखा तो मेरा मरा हुआ मूँ देगेगा तू अरे नाई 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 मुझ नौकर के लिए अपने दिल को दुख देने की कोई जरूत नहीं मैं कदम मिने रखूँगा यहाँ पर कभी नहीं आऊँगा आँगा उनकी बात को बुर अब नहीं को मारो मारो हमको प्रिष्णा अब बड़ी मालकिन जब विकी भाईया ने हमको चाटा मारा ना हमको बूरा नहीं लगा हरे नेना बावी ने हमको कुता बोला कुता हम वह बीशाय गए अगर आज आज साप जी ने जब हमको चाटा मारा तो अब या नहीं या लगा या उन्हों ने तुम्हें चाटा मारा हाँ और सिर्फ चाटा है नहीं मारा तर चोड़ कर जाने के लिए कहा है और हम यह भी आ रहेंगे नहीं हम जा रहे हैं और आप भी सुनो बड़ी मलकिन अगर भूले बटके हमने आपके दिल को ठेस पोचायो ना तो हमको माप कर देना यह क्या सुन रहे हैं आपने कृष्णा पर हाथ उठाया उसको घर से निकल जाने के लिए कहा आप क्या समझते हैं हमारा कृष्णा चोड़ी कर सकता है अरे अगर भगवान भी जमीन पर उतरकर उसके खि जिश्वत नहीं होगा आप किसे मान गया है काम कमबक मान गया कि क्रिश्णा ने चोड़ी किया पर आपने इसा क्यों किया बड़ी सी बात जानके समझने के कुशिश करो मैं सब कुछ बरदाश कर सकता हूं लेकिन कृष्णा को कुई कुछ कहता है तो एक तीर सा लग जाता है मेरे दिल में आज वो तीर पुरी तरह गुस किया है मेरे दिल में जब लोगों ने उसे बड़ी मुश्किल से उठा ये हाथ मैंने उसे माहनने के लिए बड़ी मुश्किल से मैंने उससे कहा कि निकल जा घर से लेकिन लेकिन ज़रा ये तो सोचे उचाहे का कहां दुनिया बहुत बड़ी है जानकी कही न कही चला जाएगा और ठोकरे खाने के बाद उसे संबलना क्षिए ये नहीं तक भाइव को पेशाना नहीं है मेरे मर जाने के बाद मेरे मर जाने के बाद ne गरीब कि क्या आलत करेंगे यह तुमने सोचा दी अरे वो वो इस घर में रहकर समझ नहीं सकता क्योंकि उसके दिन में मैं ले रहे तेकिन उसे भीजना भी है तो तो दूसरा तरीका उसकी समझ में नहीं आएगा जानकी और वो हमारा दामन छोड़के कभी नहीं जाद आएग कम से कम तुम तो आशिरवाद रहे दो हम समझ गये हम समझ गये कि इस घर से हमारा दाना पानी रुच चुका हरे बड़ी सी दी सी बाते साब जी मगर कृष्णा के समझ में आ जाई है कि गरीब की किसमत उस पर कुछ दिनों के लिए महरबान तो हो सकती है मगर हमेशा के लि इस अब बाजवाटना है कमाल का शहर है यहां कोई बात ही नहीं सुनता वाज साब यह रहने के लिए घर का मिलेगा तही इसने की क्या बात है अर्य बांगलू तेरे को मैंकर का टिकेट कार कि देला किसरे दिले टिकेट अरे बिलना टिकेट आये मेरे पास पैसे नहीं थे ठीकेट करिदने के लिए तो फिर सुन आपबने बहुत भी यह सवाल तबहरा कि नगई क्या तुम लगव क्या इस अने पहले च्छाय I never introduced कि जनटा जाएं झार कि में या प dimensions तुभी आ बोजागा भिड़ू चला जा चला जागा वापस चला जा देख बिडू, आप उन तेरे को दस लाक की बाद फोगड में बताएगा क्या ये जो शाहर है न बंबई, यहाँ आदमी को तीन चीज बड़ी मुश्किल से मिलती है क्या वो देख नोटी, कपड़ा और मकान उन उन चे जो फोगड़ी मुश्किल से मिलती है चुल तपूवी जोर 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 भाइसा पकड़िये इसको आपरे बच्चा लेगे इसके बच्चा लेगे बच्चा लेगे बच्चा क्या है बेगे जाए को इतना चिला रहे लेगे कुली ये ये अपुन का पंटर है क्या बात है बै भाई साब भाई साब वो बक्सा मेरा है वो वो स्टेशन पर से चुरा के लेगे आ है उस तो मेरे नाम भी लिखा हुआ है क्रिश्ना ए शाने नाम लिखे ला तु क्या हो का रहे अगर तो इस बस्ती में तेरा नाम लिख डालेंगा तो ये बस्ती के तेरे बाप क्यों हो जाएंगी देखे बाई साब आप बाप आपका नजले ये छपरी सुमड़ी में पतली गली काटे दियेंगा एक रापची क्या अगर वो बक्सा हमारा देखे बाई साब वो बक्सा हमारा हमको दे दीजिए उसमें हमारी बड़ी गिम्ती ही चीज़ है हम आपके हाँ चोड़ते है देख अभी अपना दिमागों सटके लागे अगर बाई साब हमारी बात भाई साब मेरा बक्सा मुझे दे दिखिये देखो मेरा बक्सा मुझे दे दो भी वे बंडर चल पेटी ला चल लेगो पेटी उठा भगवान का सब घबराओ नहीं भाई ये थाई हाथों में आके अठके हो अबे गुरू क्या कर रहे हो मार मार के नोडे का पिरोग्राम बिगाड़ जोगे क्या और भाई ये तू भी अपना रास्ता ना ये गुरू बड़ी उठी खोपड़ी का आदमी है अरे मगए मेरे बक्सा इसने अरे बक्से को मार गोली और तू गुल हो जा भाईये तेरे बक्से से बहंगा है ये खोड़ जा देखो भाईया हमने तुम्हारी बड़ी मिन्नते की हाथ भी चोड़े पाउ भी पड़े अब मैं हाथ खोलता हूँ जा से ऍब सकाश्बर लाईये खोलता हुआ प्युम्हारी चाश्बर कि अब तेरे गुरु का पीडियोग्राम बिगड़िया तो शटक रहे जाने देने अब तो श्टक रहे जाने देने देना प्रुजान के अब भी इसना बढ़िया प्रोग्राम दिखाया है नाम नहीं बताओ कि क्या क्रिष्णा लगता है बॉम्बे में नए नए आये हो और सर छुपाने के लिए छपपर भी नहीं मिला अभी तक भूखे भी लगते हो मतलब यह हुआ कि शरीफ आज भी हो बहुए यह तो बात बात रही यह बताओ कि तुम्हारा आगी का क्या पिरोगराम है मेरा मतलब जाओगे कहां जहां पाऊ ले जाए यह भी खूप कही तो भई यह ऐसा करो कि पाऊं को बोलो कि मेरे पीछे पीछे आजाए यही बगल में यह मेरी हवेली नहीं मैं किसी पर बोजने बनना चाहता और फिर जब मेरे अपनोंने मुझे धक्का मार के घर से निकाल दिया तुमसे तो मेरा कोई रिष्टा भी नहीं है रिष्टा क्यों नहीं है? रिष्टा है देख तू गरीब, मैं गरीब और भगवान कसम भीए गरीब का गरीब से तो वो रिष्टा होता है जो भाई का भाई से नहीं होता बेटे का भाप से नहीं होता और सच बात तो यह है भगवान कसम पहली नजर में दिल में उतर गया है तो चल आजा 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 भाई ये पड़ी दुख भरी कहानी है तेरी भगवान कसब आसूट पकवा दिया तुने तो तुम ने मेरी राम कहानी तो सुन ली मगर अपने बारे में कुछ नहीं बता है बंदे का नाम एएएरपोर्ट है एएएरपोर्ट ये के नाम होग? भण ये बंबवी सहर में लोग मजबूरी को मज़ाग बना देते हैं और वोई मज़ाग कभी कभी नाम भी बन जाता है मैं फिलिम लाइन में प्रोडक्शन मेनेजरी करता हूँ और आर्टिस्टों को हेर्पोर्ट छोड़ने और लेने जाता हूँ आर्टिस्टों को? याने के हेरो इरन को भी? सब को, हमिताब बच्चन से असरानी और सिरी देवी से आरुना हिरानी सब को हजारो बार पिलेन में छोड़ने गया और लेने गया पर कसम से बेरा अभी तक पिलेन में बैठने का पिलोग्राम नहीं बना यार, मुझे एक बड़ा मिता बच्चन से ज़रूर मिलाना है पहिए, अब तु मेरे पास आया है तो तेरा ये पिलोग्राम भी फिट कराई थी अच्छे तुम यह अकेले रहते हो, को रिष्टेदर नहीं है तुमारा है, क्यों नहीं है, एक दूर का चाचा है और एक मुझे दूरी भाबी दूर का चाचा मुझे दूरी रहता है और मुझे बोली भाबी कभी मुझे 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 नहीं लगाती एक बाद तू बता, इस बक्सी में ऐसी कौन सी चीज है, जिसके लिए तू लड़ने मनने को तयार हो गया था बताओ यह है वो किम्ची चीज हाँ, यह मेरे साहब जी की तस्वीर है अच्छा, तो यह उस महापुरुष की तस्वीर है, जिसने तुम पर चोरी का इल्जाम लगाकर घर से धक्ये देकर भार कर दिया था नहीं, यह उस देउता की तस्वीर है, जिसने एक पास साल के बे सहारा और अनात बच्चे को पाल पोस्कर इतना बढ़ा किया भगवान तो हमेशा भगवान ही रहता है, उसकी हर हाल में पूजा की जाती है, चाहे वो अपने भक्त को सुखते है, यह दुख, अगर तुम बुरा ना मानो, तो मैं अपने साब जी की तस्वीर तुमारे भगवान के बगल में लगा दूँ वाँ भीए, वाँ, जाओ, साब जी, बहुत यादा थी है आपकी, बहुत यादा थी, कौन खिया लगता होगा आपका, अरे हाँ, भावी मा है ना, छोटी मालकीन है, वो ख्याल रख लेंगे आपका, बनी होगा सब जी, बनी होगा, बनी होगा, बनी होगा, बनी होगा, बड़ी सीधी सी बात है जोटी, मैं साद दिन आराम से घर में बैठता हूँ तो काम करती है, मुझे अच्छा नहीं लगता, मुझे कुछ न कुछ करना होगा, नहीं बड़े भीया, हमने अपना सब कुछ खो दिया है, बसे काप ही तो बचे है, अगर आपको कुछ हो गया, तो हम कहां जाएंगे, किसके साहरे जीएंगे, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, कि एक ही मा के कोक से जनम दिया है, कितना फरक है तेरे और तेरे भाईयों में, यही फरक होता है अपने और बेगानों में, कई अपने बेगाने हो जाते हैं, और कई बेगाने अपने हो जाते हैं, जैसा हमारा कृष्णा, पता नहीं पीचारा कहा होगा तुम लोग मुझे ढून रहा हो और माई यहां पर तुम लोगों का इंतिजार कर रहा था तो यह बात है इसे अपनी जेब में रख ले पिचार अब मैं यह ताला तेरी जेब से चावी निकल कर इखो लूगा कर बात लूगो एंट एंति ओिचारा कॉ burdensहांज पिचार अवाला का कर देफ दिटुम जेवारा कि ऊओ लोग ben दो कि लुर देफिएर बन कि अपे कि अपे तेरे पैर पड़ता हूं तेरे हाथ जोड़ता हूं तू कहे तो तेरे को डॉक्टर के यहाँ भी ले चलता हूं पर यह कसम से तुई सपने देखने का पिरोग्राम बंद कर दे वरना एक दिन तेरे यह चीख मेरी जान ले लेगी ओ देख भीए यह दिल की धलकन है यह ट्रेन का एंजन ओ माफ करना एरपोर्ट यार मगर नहीं भीए आज तेरे को बताना ही पड़ेगा कि तेरा पिरोबलम क्या है यह सपने क्यूं देखता है तू एक बेकार आदमी सपनो किसे वाद देख भी क्या सकता है जब तक मेरे सपने सचनी होंगे न यह सपने मेरा पीछा नहीं छोड़ेंगे ओ इसका मतलब तेरे को नौकरी दिलवानी ही पड़ेगी चल भीए आज ही अपने प्रोडूसर से तेरा पिरोग्राम फिट करवाता हूं और तुझे स्पॉट सर वो ये कृष्णा है बहुती महती रणका है सार वो स्पॉट बोई की नौकरी चाहिए चोटी मोटी बात है रख लो इसे हमसे क्या पूछते हो बहुत उपकार होगे आपका पापाजी रहने के लिए घर इन्होंने दे दिया कपड़ा हम पैन कर आए थे और रोटी रोट बंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबे हमको चम गए देख गई बंबई का नजादा दिल की धड़कन थम गई देख गई बंबई का नजादा दिल की धड़कन थम गई भम-भम-भम-भवे, भमबे हमको जम गई भम-भम-भम-भवे, भमवे हमको जम गई मुझा जाए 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 सोने चांदी के ऊपर बनी हुई ये बस्तिया इन गलियों इन पूंचों में रहती है किलमी धस्तिया उनको तो ये स्वर्व लगे जिनकी जेव में माल है मारा मारा करता है जो करता गंगाल है लाखों की रोजी बाती लाखों की तक्दीर है यहाँ जो आया गया नहीं शेहर नहीं जंजीर है हम जो आये इन गरी में अतनी तबीयत रम गई बंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबं उची उची बिल्डिंगें रहने को पर घर नहीं, इतने सारे रास्ते चलने को पर डगर नहीं रोटी की ना बात करतानी बिखता है यहां, धर्ती सारी बिख चुकी बेच रहे हैं, आसमा पैसा सबका माई बाद, पैसा ही भवार है, पैसे के पीछे पीछे भाद रहा इंसान है, लाइन में कच्छाती है, इंसानों की जिन्दगी, देखो जीने के लिए, मर गया कितना आदमी, देख के ऐसे ढालत भीया, आख हमारी नम गई, बंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबंबं बॉम्बभॉम्वम्वम्भै, बंबभॉय हमको जंगई छफल भाइュ लिए जंगई मेरी चाहे पिले, नकोई धरम है, नकास्ट मेरा नाम है, सूपर फास्ट, पास्ट शेवाश, फिले-बी लार, अहां करता है, क्या वियर ओगरी और निळ dolby कमें लिवाशताियों कंधे, क्वर दिखे, जब खौदि मुझे इस बात का दुख नहीं कि सारे गाहँ वाले नो मुझे गलत समझा मुझे इस बात का दुख है कि आप भी मुझे समझ नहीं पाए चलता हूँ यह क्या किया आपने जिसे सारी जिंदगी प्यार करते रहे उसी को घर से निकाल दिया क्यों क्यों ऐसा किया आपने इस लिए मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ और जिसे इस दर्ब बहुत प्यार करता है उसकी मलाई के लिए कभी कभी उसके साथ कंफलत करनातिक भी खेलना पड़ता है तुभी बता हो हमारे पाल सब बचे ही क्या है वरीवी दुखतर तक्रीफ है मैं नहीं चाहता था कि वह भी हमारे चाची जिन्स की जीव है कि अभी उसकी विवरी क्या है कोरी दिन की पड़ी है उसके साथ कि कह चेए कि देखना था कि हमारे अभाव कि आग उसकी दिद्दी की मिझेचर जाए है हम समझ कैं हम समझ्के कि साबजी हमसे नाक किया था वो चाठा वो चाठा नाक था जाए लेकिन इलाज करवाना भी तो पड़ेगा नहीं उन्हें किसी ना किसी हॉस्पिटल में दाखिल करवाना जरूरी है लेकिन ये तो जरूरी नहीं कि अस्पदाल प्राइवेटी हो अब भी ठीक कहने है बहिया बड़े बहिया को किसी खेराती अस्पदाल में दाखिल करे देते हैं मतलब तो इलाज से ही वहाँ पर भी तो लोगों का इलाज होता ही है आप लोग बड़े भीया के लिए परिशान मत होईए मेरे होते हुए ये नौबत कभी नहीं आएगी तुम दुनिया को ये बताना चाहती हूँ कि हमें बड़े भीया की कोई परवानी तुम ही हो जो उनका ख्याल रखती हो तैनों के मामूली सी नौकरी करके चार पैसे क्या कमाने लगई तुम्हारी बहल बिमागी आसमान पे चड़ गया है जोती मैं तुमसे ये पूछना चाह रहा था कि आखिर तुमने ये जलील नौकरी करके हमारे खांदान के नापे बढ़ता क्यों लगा मेरे नौकरी करने से खांदान की इज़त चली गई भाईया और आप लोग बड़े भाईया का इलाज खैराती अस्पताल में करवाना चाहते हैं ये बात खांदान का नाम रोशन करेगी जोती तुम हद से आगे बढ़ रहे हो हद से आगे बढ़ना मैंने आप लोगों से ही सीखा है भावी जब किसी और ने मेरे गहने चोरी किये और उसका इलजाम कृष्णा पर लगाया गया उस वक्त यह हद कहां थी बड़े भाईया पर कीमती सिगार पीने का ताना दिया गया उस वक्त यह हद कहां थी जब ग्यारंटी के पेपर्स पर दसरखत नहीं हुए और बड़े भाईया को अपनी मन पसंद कार दे देनी पड़ी उस वक्ती हद कहां थी इस घर से दौलत क्या गई आप लोगों की दिलों से बड़े भाईया के लिए प्यार और इज़त ही चली गई आज उनका बाल बाल कर्स में डूबा हुआ है और आप लोग माच की जिन्दगी जी रहे हैं आप लोगों की बेरुखी एक-एक पलों ने मौप की और घसीत कर ले जा रही है आज वो यहीं सोचते हैं कि आप जैसे मकार और फरेवी भाईयों के बजाए उनका एक अकेला कृष्णा हुआ शाबाश रवी शाबाश बहुत अच्छा क्या तो अपनी चोटी बेहन पर हाथ उठाकर तुने अपने बरपन का सबूत द्यारे चोटी बड़ी सीजी सी बात परें इतने सालों से जिस भाई के हाथों पर तु राखी बानती चली आ रही है ना इस थपड़ को इस थपड़ को उस भाई की तरफ से उन राख्यों का नजरा ना समझना तुम अरे कमबग तुझे शरम ना आई आज तक जिस बहन की तरफ मैंने घूर के भी नहीं देखा तुने मेरी उस मासूम बहन पर हाथ उठाया कोई भी भाई अपनी खुशी से छोटी बहन पर हाथ नहीं उठाता लेकिन जब छोटी बहन बड़े भाई का लिहाज भूर जाए तो उसे तमीज दिखानी के लिए हाथ उठाना जरूरी हो जागा है नहीं नहीं उसने कोई बत्तमीजी नहीं किये उसने तो सिर्फ तुम लोग को आईना दिखाया है तुम लोग अपनी शकल देकर इतना चिर जागू उस बिचारी को क्या मालूम तो तंच के तीर बारने सब अच्छा होगा कि आप अपनी बात साफ साफ के लिए अगर आपक कि चांदे नहीं थी कि वहीं बच्चे एक दिन उन्हें खून के आंसों रूलाएंगे अरे इन्होंने क्या कुछ नहीं किया तुम लोगों के लिए इतनी जल्दी भूल गये भूल आप रही है भावी 13,000 की वो रकम जिसे बिजनेस में लगाकर इन्होंने तरक्की पाई थी वो 13,000 इन्हें एक जोपड़ा बेचने के बाद मिले थी और वो जोपड़ा इनका नहीं हमारी माँ का था इन्होंने हमारे लिए जो कुछ भी किया वो आहिसान नहीं इनका फर्स नहीं कि अभावी वैसे ये लोग जो भी कर रहे हैं आप लोगों के लिए कर रहे हैं तो वक्त का खाना तो आप लोग खा लेते हैं लेकिन कभी ये सोचा है वो खाना किनके रोपयों से आता है जितना हमसे हो सकता है, हम उतना कर रहे हैं भावी, मगर बड़े भहिया हमारा सुकुन तो ना चीने मैं तुम लोगों से कुछ चीनना नहीं चाहता, लेकिन आज सिर्व एक हक चीन रहा हूँ जान की? इन दोनों में से मेरी चिता में कुई आग नहीं लगाएगा पैसे भी यह हक हमारा नहीं बड़े भहिया, उलाद का होता है मगर अफसोस, भावी मा की कोई उलाद ही नहीं और फिर, आप हमारे जोबी हैं मगर है तो सो तेले भाई प्रोट के आजा बिन तेरे जिन्दिगी अदूरी है ए मेरे दोट लोट के आजा बिन तेरे जिन्दिगी अदूरी है आके दोट एक मेरी हालक को बिन तेरे जिन्दिगी अदूरी है ए मेरे दोट लोट के आजा बन के हम जल्ग मेरा हम साया तू मेरी जिन्दिगी में आया था बन के अंदर जिन्दिगी मेरा हम साया तू मेरी जिन्दिगी में आया था प्यार अपनों के भी ज्यादा किया मुझे तू ने लोग कहते हैं तू पर आया था लोग कहते हैं तू पर आया था आया मेरे जास लोट के आजा बन केरे जिन्दिगी अजूरी है एमे दो तू लोट के आया बन के आया राया मेरे दिल से यही दुआ निकले तू जहां भी रहे खुशहाल रहे मेरे दिल से यही दुआ निकले तू जहां भी रहे खुशहाल रहे भूल के भी ना भुला पाओं मैं तुझे रहूं दाओं हर गड़ी पसल तेरा हयाल रहे हर गड़ी पसल तेरा हयाल रहे ए मेरे दास लोट के आजाओ बिन तेरे जिन्दिगी अजूरी है है मेरे दास लोट के आजाओ हर गड़ी पसल तेरा है जास लोट के आजाओं झाल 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 क्या वहीए रोट गिन्दे का प्रोग्राम चल रहा है किस्टे जमा होगे कुछ ने दिन रात मैनत करने के बाद पेट काट काट कर पैशा जमा करने के बावजूद तिर्फ 900 रुपे जमा कर पाया समझ में नहीं आता यार मेरा क्या होगा यह यह बंबई शहर है इसमें इतनी जल्दी हिम्मत हार होगे तो कुछ नहीं होने वाला हिम्मत ना हरो तो क्या करो दिन का पचास और सौ रुपया कमाने वाला आदमी जाप जी का लाखो रुपय का करजा कैसे उतार सकता है जहां नियत अच्छी होती है न वहाँ सब कुछ हो सकता नहीं यार एरपोट पैसा कमाने के लिए आदमी को चालाग चतूर और पड़ा लिखा होना चाहिए और मैं ठेरा अनपड़ घवार और मुर्क मैं क्या कर सकता हूं यार सब ठीक को जाएगा भाईए वह उपर बैठा है ना सब ठीक कर देगा वह भगवान इस लायक बना दे मुझे कि मैं अपने साहब जी के पुराने दिर पॉपरस ला सकूँ 6501 टेक पॉण आक्षम हाँ हाँ मैं एक मुझने मूँ और चुर्म के इस काले कादे आम सारी यार मैं का फिद्रा हूं टेक पॉण आक्षम आम मैं मुझने मूँ और टेकन आक्षम हाँ मैं मुझनी मूँ और चुरिया हाँ हाँ मैं मोझनी मूँ यार य लाईड़ उपकारो पूरी कॉन्सरेशनों अक्वा लेगोए चेंच दूश आविए में अवारी गाट वाटलवाउ प्लोपाल सवार्ना छोड़ एक्टिंग का राक्टिंग टेकर टिक टटीए एक्शन हाँ साइलेंस यह बुम बेरे मुऊमें में डाव क्यो उपर करो हुआ हाहँ हाँ हुँड़ा हाँ हुड़ा लाफ़ेंग वुस्टैक है है टो हषा हे सप्सक्सारी सॉरी सम्सारी कि हम लोग को कि समझ में आगया मगर उनको नहीं आपया तेरी समझ में आया क्या तेरी समझ में आया तू यह सब तैलाग बूलेगा तू तो तू देखता हूं सुझे में विखाते हुब मागर में अभब हिश्वला से, के दुनिया का कोई इंसान पुरा अथ में नहीं होता, कोई आद्मी अपनी माँ की पेट से बुरा वथा यह कोई दोर अपनी कोई ठाको अपनी खुशी से जागरे डालता कोई तवायव अपनी खुशी से पर जिसन नहीं करती वक्त और हालात इंसान को पुरा बनने पर मजबूर कर देते हैं और तुम तो अच्छी तरह से जानती हो कि भूक और गरीबी से मरे वे इंसान को कफन भी नसीब नहीं होता तबसे तबसे मैंने जिंदगी में सिर्फ एकी चीज़ सिखिये एकी तमक पाया है कि दुनिया में घरीब पाइदा होना कोई जोर नहीं, कोई पाप नहीं, मगर घरीब मरना, सबसे बड़ा चूर में, सबसे बड़ा पाप हैं, ब्रावो, ब्रावो जो, ब्रावो कि अगौन कसम क्या प्रोग्राम दिखा दिया तुने सच को जिन्दगी में दो बार खुश हुआ हूँ एक दिन जब देश को आजादी मिली थी और एक दिन आच जब मेरे दोस्त को कामियाबी मिली है एक बात समझ में नहीं आ रही है धनराज तुम कुमार साब की कोटी खरी सेटी सिधी अपने नाम क्यों नहीं करा लेते हैं अब घर की निलामी होती है ना तो अब ओकत फैला है हाथ उथा हो रही है इसमें इतनी हैरानी की क्या बात है भावी एक ना एक दिन तो यह होना ही था तुम लोग अपने इसमर को नीला मोचाने दोगे फिकी फिकी एक घर शिर्फ चुना रेत और इटों से ही नहीं बना बलकि इसमें तुम्हारे बड़े भाईया का खुन और पासी ना भी मिला हुआ है और पिर इस घर से चले जाएंगे तो शहींगी कहां अब तो सब को अपन अपना इंतिजाम खुद करना होगा नेला और मैंने तो अपने लिए मकान देख लिया है हम लोग तो वहां चले जाएंगे और मेरा क्या है भावी मैं तो इस घर में मैमान की तरह हूँ आप लोगों के साथ नहीं तो भहिया भावी के साथ रहे लूँगा मगर आप लोग मत कीजिए भावी जूती आप और बड़े भाईया के लिए मैं कमरा ठूप देखा हां किराय मुझे देना होगा तो सुबह में देदूगा किराय दो कि अ अरे लोग अपनी इर्जत बचाने के लिए अपनी जान देते हैं हमारा घर नेलाम हो रहा है और तुम लोग को रती साइबान ये निलामी शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि इस शांदार हवेली की सबसे पहली बोली चौदरी साब की है पचास लाग काउन लाग 55 लाग पच्पन लाग बोलिये साइबान बोलिये पच्पन लाग पच्पन लाग 56 लाग 57 लाग आगे बोलिये 57 लाग 57 लाग साथ लाग 60 लाग साथ लाग साथ लाग एक साथ लाग एक साथ लाग दो साथ लाग तीन झाल, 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 झाल झाल, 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 झा जाति गर का मन्दिर इस घर के एक चीज मैंने पक्ते यहीं चछाई यह मेरा घर है मेरे पती का घर है यह हमारे प्वार का मंदिर है यह हमारे खुश्वा चुस्ब का सवाky है यह ayud की और शहुत कि नहीं करने दूगी जानकी द करके जानकी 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 दर्वाजा खुलो जानकी मैं कहरो दर्वाजा खुलो जानकी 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 अगर तुम मिम्मत हर जाओगी तुम मुझे कौन साहरा देगा मैं जानता हूँ बहुत बड़ा पहाड गिर गिर गया है तुम पर निलामी की बोलियां तुम्हारे कानों में गूंज रही है मैं जानता हूँ देखो जानकी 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 नहीं ऐसा गसम नहीं करना तुम्हारे सिवाए कोई नहीं है मेरा अगर तुम चली गई तो मैं जी नहीं पाऊंगा नहीं जानकी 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 हाँ का एच करणए क्र्शन क्रिशन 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 नहीं जानदी तो हम HC क्रिशन प्रिष्णा एक बार प्टाओं अब तुम स्कार बनने से कोई नी रुक सकता एड़ादी विल मीडिट एड़ाली कमयो भाई एक फटोगाप ले लो ये कल के फिनामेना ये है हाँ ये पोस हिंदुस्तानी फिल्म इंडस्ट्री की हिस्ट्री पे अगर नददाली जाएं तो पता चलता है के अलग-अलग दौर में अलग-अलग एक्टर चॉप के हीरो रहे हैं सबसे पहला दौर था दिलीप सहाब था उसके बाद आए राजेंद्र धर्मेंद्र जीतेंद्र अमिताब बच्चन और आज बच्च बच्ची की जबान पे जो नाम है वो है कृष्णत नमस्ते कृष्णा जी सबसे पहले तो मैं आपसे यही पूछूँगी कि आपने बहुत ही कम समय में शोहरत की बलंदियों को छुलिया है यह काम्याभी पाने के बाद आपको कैसा लगा सच पूछी तो तबसुम जी मुझे सब कुछ चमतकार सा लगता है अच्छा कृष्णा जी कहते हैं हर इंसान की काम्याभी के पीछे किसी ना किसी का हाथ जरूर होता है आज आप शोहरत के आस्मान पर एक जद मघाता हुआ सितारा बनके चमक रहे है मैं जान सकते हूँ इसके पीछे किसका हाथ है बहुत से लोगों का हाथ है लेकिन सबसे बड़ा हाथ मेरे साहब जी का है साहब जी कृष्णा जी हमारे दर्शे की जरूर जानना चाहेंगे के मैं खुद भी बताना चाहूंगा तब सुम्जी साहब जी यह वो नाम है जो मैं भगवान से पहले लेता हूँ क्योंकि भगवान में बहुत कुछ देख कर वापस ले लेता है मगर मेरे साहब जी ने मुझे सिर्फ दिया ही दिया है आज मैं उनसे दूर सही मगर उन्हीं की दुआओं के बदौलत आज हजारों लाखों आदमी बैटकर हमारा यह प्रोग्राम देख रहे हूँगे हो सकता है मेरे साहब जी भी यह प्रोग्राम देख रहे हूँ साहब जी आप देख रहे हैं न मैं जानता हूँ आप बहुत खुश रहे हूँगे मगर आप यह सोच रहे होंगे क्या आपका कृष्णा भी तक वापस क्यों नहीं आया बस थोड़े दिन और बस थोड़े दिन और किस्मत पर जुदाई लिखिए मैं भवी मा को दिया हुआ वादा जरूर पुरा करूंगा साप जी मैं दरूर लोट कराऊंगा मैं दरूर मैं दरूर लोट कराऊंगा साप जी कि एक्टिंग क्या खुल खिलाएगी आपने जाने च्छोटी मालकिन मैं दो करता हूं कि आप मेरा आटोग्राफ ने लिजे वरना एक दिन वह भी आएगा जब आटोग्राफ ने वाली लड़कियों की लाएं लगी होगी और आपको मुझ तक पहुशने के लिए रास्ता कि यह नेएड़ आट। कर दो कर दो कर दो कर दो टोक कर दो कर काईज इन किसे कड़िये कि राती पुछो ने सथ्या जुता युतिं पादी ऑच्छो ने सथ्या जदायु कि राती पूछो ने साथिया जुदाई दिनाते पूछो ने साथिया जुदाई दिनाते पूछो ने साथिया जुदाई दिनाते मैं चुरे चुरे जुदाई दिनाते हाले रहती ये खयारा में वाल ना जगती ना पूछो ने साथिया जुदाई की बाते पूछो ने साथिया जुदाई की बाते तर छुछो ने साथिया जुदाई बाता ने साथिया जुछो ने साथिया जुछो तुमसे मैं दूर जाके भी कितने वरीब था तुमसे मैं दूर जाके भी कितने वरीब था तुमसे मैं दूर जाके भी कितने वरीब था कुछ नंबर तक इक तेरा तुम्हारा दिखता था जब सपने तुम्हारे आते थे मैं प्यार बरा तक निकता था कैसे कटी राते कुछ नंचातिया जुदाई की पाते केटे कटे दिन केटे कटी राते कुछ नंचातिया जुदाई की पाते कुछ नंचातिया जुदाई की पाते कि धियुओ की पाते के रात okeं के राते के रात्त श्चात थे किवाव थे कि अगया साथ जी बड़ी मलकें इस घर में ताला क्यों लगा हुआ है कौन हो भाएए। कौन चाहिए। अरे मली इस घर में ताला क्यों लगा वा, साबजी का है। कौन साबजी। कुमार साब। अच्छा तुम उन की बातें कर रहे हो। बहुत भले आदमी की बेचार हैं लेकिन उनको बहुत वक्त हो गया यहां से गया हुए। गया हुए। कहा मालुम नहीं साथ लेकिन इस कोठी की निलामी के बाद किसी ने भी उनको यहां नहीं देखा जी हाँ अब इस कोठी के मालिक धनराज जी धनराज और उनके परिवार वाले उनके भाई और भेन अरे साथ वो भाई नहीं थे कसाई थे कसाई अब तो बहुत बड़े आदमी हो गए हैं यहीं फैक्टि डाल रखी है निलामी के रुप्यों से सारे पैसे हड़प कर गए दोनों थे और कुमार साथ और उनकी छोटी बेहन को खाली हाथ घर से बाहर निकाल दिया वो दोनों इस घर से इस तरह गए जैसे कोई दुनिया से चला जाता है साथ मगर साथ जी मान क्यों गए क्यों सही उनकी बेमानी चुप चाप चले क्यों गए क्या कर दे साथ उन्हें होशी कहां था आगल से हो गए थे मिचारे पतनी के ध्यान के बाद कुमार साब कहा चल लगे कृष्णा ये किसी को नहीं पता लेकिन अच्छ हुआ तुम आ गए बहुत दिनों से एक बोश था मेरे सीन्य पे अक्षय धलका हो जाए मगर नार्पाल साब ये सब आपके जिंदिगी में अचानक कैसे हो गया आपकी बीवी मर गई बेटी विजवा हो गई और मुझे कैंसर हो गया क्या पाप में डूबने वाना दुख में त्यारता कृष्णा तो है साबची की फैक्टरी में आग लगी नहीं थी लगाई गई थी धन्राज के हाथो बिख के वो आग मैंने खुद लगाई थी क्रिश्णा वो आग मैंने खुद लगाई थी धन्राज हैरपोर्ट अब हमें जिंदेगी की स्टेज पर एक नया पार्ट अदा करना है साहाब जी के हर एक दुश्मन से मिलना है नए रूप में नए नाम से हाँ हमें साहाब जी और भावी मा की आखों से भाएवे एक एक आसू का हिसाब लेना है एरपोर्ट उन पर हुए जुल्म का जवाब दिना है और कसम है हमें जब तक जब तक हम भावी मा की मौत और साहब जी की बरबादी का पतलाने ले ले लेते हम और कुछ नहीं सोचेंगे रभी भाईया रभी भाईया क्या हुआ विकी क्यों इतना चिला रहे हूँ अरे जो खबर मैं लेकर आया हूँ अगर वह आप सुनेंगे तो आप भी खुशी से उचल पढ़ेंगे भाईया एक एक एस्पोर्टर आया है जिसके पास करोणों के ओर्डर्स है एकाद ओर्डर भी हमें मिल गया तो हमारी सिंद्गी भी खुशियों से भर जाएगी लाखों में खेलेंगे हैं अरे तू फिकर मत कर विकी यह ओर्डर हमें जरूर मिलेगा ऐसा सैंपल तयार कराऊंगा कि मार्केट में किसी के पास नहीं होगा वाख भाईया यह हुई ना बात क्वालटी तो बहुत अची पर असी लाख रुपे का ओर्डर है और आपकी सेक्ट्री है बहुत चोटी आप इतना बड़ा ओर्डर तयार कर पाएंगे हम ओर्डर वक्त पर पूरा कर लेंगे मिस्टर मिस्टर एरपूर्ट हिंदी में हवाई अटा आप लोग प्यार से मुझे अट्डा साहब कह सकते हैं अट्डा साहब अट्डा साहब आप हमें एक मौका तो दीजे प्लीज हाँ लाइक उसन सेरपी हाँ सर नेना गार्मेंट्स के दोनों दोनों पाटनें श्यापर आए हुए सर क्या सर देखने देखने में बहुत ही अच्छे हैं नेक शरीफ और बहुत तरक्की करना चाहते हैं इन्होंने इसना बड़ा ओडर अभी नहीं लिया है ना जी दुनिया में शरीफ और अच्छे आदमें बड़ी मुश्किल से मिलते हैं इन्हें आटर दो मुबार्क हो मुबार्क हो मुबार्क हो अब आपका काम हो गया है आप ऐसा की जिए बार महतर साथ से पांच लाक रुपए उठानेजिए इस पांच लाक की वज़े से ये लोग पचास लाक मार्केट से उठाएंगे और मैं यही चाता हूँ पिसना भाया इनका पिनोग्राम तो फिट हो गया अब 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 धन्राज की पारी है धन्राज सेट धन्राज बोलो चूब बोलो आपके पास एक कोठी है स्वर्क नाम की मैं उसे खरीदना चाहता हूँ मगर मैं उसे बेचना नहीं चाहता सोच लिजे मूं मांगी कीमत दूँगा मैं फिर भी तैयार नहीं पचास में भी नहीं अरे पच्पन में भी नहीं साथ में सब्सक्राइब नहीं थी मैंने बोल दिया ना आपको सत्तर में अब कौम साब बोले हैं असे अखिर इस कोटी में ऐसा है क्या मेरा पट्राइब की नपे ठेरिये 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 आप इतनी जीत कर रहे है तो मैं आपके दिल टोड़ू का नहीं मगर एक बात पूछूंगा हूं आप कहीं मजाग तो नहीं कर रहे है ना मैं मजाग नहीं करता हूं ठीक है ठीक है काख़ात मैं तियार कर वा चुका हूँ आपको सिर्फ तस्तकत करना है, मेरा आद्मी नबे लाख लेकर भार खड़ा है यह रखना मद है मैं भी आता हूं गुड मॉर्निं यह रहे आपके गाख़ा और यह रहे आपके नबे लाख अधर यह लेकिन आपको कैसे पता चला कि मैं 90 लाग पर अकरी मान जाओंगा मुझे आदमी की आवकाद का अंदादा है धनराज मैं जानता हूँ कौन कहां कर तूट सकता कि यह लीजिए हमारे गुजराती में एक कहावत है कि जो आदमी की बात समझ में ना है उसके साथ कभी सौधा नहीं करना चाहिए लेकिन मुझे आपकी बात समझ में आती है इसके लिए मैं आपके साथ सौधा करूंगा क्योंकि इसमें मेरा फाइदा है कि यह लीजिए एक बात मुझे बताई है आपके बाइदाब जमीन के भाव को आस्मान का पहुंचाना चाहते हैं क्या जी नहीं उनका पिरोग्राम थोड़ा उल्टा है वो आस्मान पे बैठे हुए कुछ लोगों को जमीन पे लाना चाहते हैं बेठे हैं चाहते हैं बेठे बेठी हैं रे अजी रोकरणी ऊदार काली चलना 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 हो जे रोकरणी तुकरणी हो अगाली कि आपकी फैक्टर में आग लगते हैं कि यहां कौन से तुम भॉच्पेर बोज़ा तुम अच्छाए से तरफ गारिगाइए तक यहां धात नाग लिए गारी गारी, गारी हो बारी, उतनललगी पारी, उप्र बेन कुझ्योगी, पारी हो ये में तो ये जिर उस ताल दाओ रनाज कृष्णा तो? हाम तुम्हारी वर्बादी का नधरा देखने के लिए आया हूँ याद है धनराज ठीक है था ही नधरा हमने पहले भी कमी देखा है पर चिर्फ इतना है कि उस वक्त तुम खुश थे खार आज मैं खुश हूँ मैं समझ गया मैं समझ गया सब तू नहीं करवाए यह सब तू नहीं करवाए मैं समझ गया यह कहो धनराज कि भगवान ने तुम्हारे पूरे करमों के सदा दिये तुम्हें तुम्हारा बुरा वक्त आ गया है धन्राज यहां तुम्हारे मिल में आग लग गई है और वहां नब्वे लाग पाने के चक्कर में तुम्हें सवर्ग भी बेख दिया मैं समझा रहे हैं जरा सोचो कि अगर वह नब्वे लाग भी तुम्हारे पास ना रहे तो ऐसा नहीं हो सकता ऐसा हर्गिस नहीं हो सकता सिर्फ तुम्हारी गुजराती में ही नहीं दुनिया की हर जबान में एक कहावत है कि उपर वाले के लाठी में आवाज नहीं होती नहीं अरे नमस्ते आई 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 यह क्या पियेंगे विएंगे कुछ नहीं हम तो आपको याद दिलाने आए हैं कि कल तेरा तारीक याद है पेफे कर रहे हैं तुलानी जी कल आप सब लोगों को अपना अपना पैसा ब्यास के साथ मिल जाएगा माल तयार है बस हम लोग देले देली रिजाने आ आपके माल के डेलेरी हो जाये हमरां पैसाही मिल जाया हो कि नमस्कार लोग्सकात अड्डाचाहब अठ्डा长य अरे बहुत मैं कॉई तो भहिया ऐसा करो अब लोग भूल जाओ यह क्या क्या रहा है यह अध्या साब भर्माद हो जाएंगी तो इसमें क्या कर सकता हूं याद अगर आप कुछ नहीं कर सकते हैं अब जिसे मिलना चाहते हैं हाँ आप राइट जाके लफ्ट बुर जाएंगे इसी रूम में बैठे हैं सिट जी यह क्या आपका मैनेजर क्या आप अमरे माल के डिलिवरी नहीं लेना चाहते हैं ऐसा गजब मत कीजिए सिट जी हमारा माल हमारा घरबार सब नहीं लाम हो जाएगा हम बर्बाद हो जाएंगे सिट जी यही तो मैं चाहता हूं क्रिश्न आप लोगों का दो कोड़ी करना वकर क्रिश्न वही कर जिसे कुट्टा कहकर उसके मूँपर चाटा मारा गया था कि वही क्रिश्न जिस पर चोरे का जूटा एलदाम लगा कर उचे घर से बाहर निकल दिये गया था तो इस बात का बदला ले रहे हो तुम मेरे साथ किये गए सुलुक को तो कब कब भूल चुका हूं मैं मगर अपनी पड़ी मलकीन के आखों से बहे हुए आस्मों को कैसे फूलू मेरे साथ जी के सिने पर तुम लोगों ने जघ्म दिये वन्हें कैसे फूलू में याद है पूरे वक्त में तुम लोगों का गिरगड की तरह रंग बदलना याद है गरंटी पर मद्थाकत करने से इनकार करना इस याद है करजदारों को दर्वाजे पेसे कार को ले जाना याद है साप जी को जबर्दश्टी सिगार छोड़ने पर मजबूर करना हरे विक्की बाबू हाँ आप लोगों को कुछ याद नहीं मगर कृष्णा को सब याद है जाओ नहीं उठाता मैं तुम लोगों के माल के डिलिवरी चाप जाकर किसी पोली सेशन में रिपोर्ट लिखाओ जाओ किसी अदलक दर्वाजा जाओ अब पता चलेगा जब करजदार तुम लोगों के द अब यह खड़े क्यों जाओ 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 इससे पहले इससे पहले कि मेरे दर्वान आकर तुम्हें यासे धक्या माल कर निकाल दे निकल जाओ यासे मैं कहता हूं निकल जाओ माफ करना सब्ची माफ करना अरे क्या बाद आज खुशी के मौके पे ये उदासी का पिरोग्राम अरे भाई आप तो तुमने अपने सारे दुश्मनों से बदला भी ले लिया तुम्हें तुम्हारा स्वर्थ भी मिल गया फिर भी एप एरपोर्ट जब तक स्वर्ग में तेलता नहीं होता स्वर्ग स्वर्ग नहीं होता है कल मैं उस मंदिर में जाओंगा जहां साथ जी ने पहली बार हिस्सानात के सर पर हाथ रखा था मुझे पूरा विश्वा से एरपोर्ट वहां मेरी प्रात्रा जरूर पूरी होगी खाली पेट दवा भी क्या असर करेगी पूख लगे हैं न दो दिन से तेरे पेट में आज का एक दाना भी नहीं गया और कहती है पूख नहीं ले मैं भी आता हूँ हे भगवान मैं सहाब जी को ढूँड ढूँड के ठक्या पता नहीं वो कहा होंगे किस हाल में होंगे तुने मुझे सब कुछ दिया है भगवान मगर सहाब जी की बिना सब अदूरा है उनसे मिला दे भगवान उनसे मिला दे मुझे बैठिये बैठिये आप लोग बैठिये आई साब भी बैठ जाएगे किस्टा जी आज खुद अपने हाथों से प्रसाद बाटेंगे किस्टा जी आज खुद अपने हाथों से अज़ जाएगे किस्टा जाएगे षबशेड़ तaliो지 ऋबशेड़ ऊचिर ऋबशेड़ चो चायो ऐस वह मेंद़ प्रु कहीं उदेड़ झायो नबशेड़ travelled Eachis उदेड़ उदेड़ क्या हो गया तेरे तेरे जाने के बाद किसमती रूड़ गए रहे किष्णा तब कुछ शीन गया यहां तक कि तेरी बड़ी मालकिन भी मुझे छोड़ कर चली गई हां हां पता लगा पता लगा साफची तुझे कितने अर्से के बाद देख रहा हुरे तुझे है चोटी मलकिन कैसी है अर्से के जर्ड़ी टौवी टॉग जर् οजई टुझे है झुझे है कर दो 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 अरे भाई तुम लोग एक दूसरे को देखते ही रहोगे या घर में भी चलोगे चली साब जी एक रिष्णा चल लो कि स्वर्ग आपके बिना विरान पड़ा है साब जी झाल लो एक रिया हैर बाई जी एक बिराने लो एम क्रिष्णा, इन्हें मैं या लायों सब्ची तुम लायों सब्ची in के किया कि इस ज़दा मिल चुकी है अब ये लोग दूली हैं बेगर हैं बे सहरां इन्हें माफ कर दी जे हैं माफ कर दो इन्हें इन्हें माफ कर दो अरे यह तो मेरे पत्ती के काति लग, तुम चाहतो कि मैंउंने माफ कर दू ऐसा मत कहीं बड़े भीया गलती तो छोटों से हो ही जाती है मगर क्या बड़ों का ये फर्ज नहीं कि वह उस गलती को भूल जाए अरे भगली तेरे चेरे पर मारा हुआ चाटा तू भूल सकती है लेकर मैं नहीं भूल सकता हूं जो जख़म इन लोगों ने मुझे दिया है वो इस जना में तो क्या मैं अगले जना में भी नहीं भूल सकता इतने कठोर मत बनिये बड़े भीया इनके इस पुरे वक्त में अगर आपने भी इनका साथ नहीं दिया तो फिर और कौन देगा और फिर भूल गए भावी क्या कहत जो अगरा इनकार जानी ती जो माफ करना नहीं क्यान चाहा है कि उन्हीं माफर करने के बदले में अगर भगवान नर्क में भी जग़ा दे देना के मिघ्थ का आफसोस नहीं होगा कि में इन्हें अगर आज मैंने इने माफ कर दिया तो वो बड़े भाई जो बाप की तरह छोटे भाईयों को पालते हैं वो मुझे कभी माफ नहीं करेंगे अगर आज इनोंने अपना बुरा सुधानने के लिए अपनी आखों में आशूबी बढ़ लिये तो इस इस बत की क्या गरण्टी एकि sacar बदेग Circ edge रंघन नहीं बदेगा इस बात की करेंटी आए इस वाकिन जाया कि अधी शुद्तिन एक दिन इन्हीं बच्चों को सीनी से लगाकर तुन्हें मुझे वचन दिया था कि कभी इनकी आँखों में आशों नहीं आने देगा और आज यही बच्चे तेरी आँखों के सामने हैं तो तुझे घुटन हो रही है भूल गया अपना वादा तोड़ दिया अपना बच्चन क्रिष्णा मैं भी डोक्तर में लेगा तो नहीं क्रिष्णा नहीं जीनना नहीं चाहता रहे मेरी मेरी हर कोई चुटन है नोटादी मेरे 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 भाई मेरे भाई मेरी दॉलत मेरी इस्थ मेरी इस्थ मान मर्यादा इस वर्क इतने अहसान के तुमिज़ पर एक एक साना करते हैं बोलो सब्सक्राइब हुकम करो जुटी खात है यह पगले पगले दिल में बहुत बहुत कार करते हैं इसका हाथ इसका हाथ जान की प्रिष्णा तेरी बहुत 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 सब्सक्राइब जान की आपने यह क्यों कि आपने आपके जिंदेगा आपके मुट्टी में थी और आपने मुट्टी ने खोली सब्सक्राइब बहुत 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 बहु झाल झाल